दोस्तों, अगर आपको चाहिए रेलवे, पुलिस, लेखपाल, VDO, एसएससी और बैंक से संबंधित स्टडी मटेरियल, तो आप एक काम तुरंत कर लीजिए। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पहला लिंक हमारी Unacademy का मिल जाएगा, उसको तुरंत फॉलो कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही आप फॉलो करते हैं तो आपको इन परीक्षाओं से संबंधित प्रैक्टिस सेट, मॉडल पेपर, अच्छी से अच्छी पीडीएफ और लाइव क्लास बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जाएगी। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रेलवे भर्ती 2018 के संदर्भ में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, रेलवे के 90,000 पदों के लिए लगभग 2.37 करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जिसकी छंटनी प्रक्रिया लगभग समाप्त होने पर है। तो ऐसी स्थिति में किसका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, किसका एक्सेप्ट हुआ है, ये चीज़ें दो बातों पर निर्भर करती हैं। तो अगर आपने वो दो गलतियां कर दी हैं तो आपका फॉर्म 100% रिजेक्ट हो जाएगा। तो बात करेंगे इसके बारे में विस्तार से। उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो पहली बड़ी गलती ये है कि अगर आपने फ़ोटो उनके हिसाब से नहीं लगाया है, जैसा कि नोटिफिकेशन में दिया है, फ़ोटो और सिग्नेचर में गलती की है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। बात यह है कि फ़ोटो आप जैसे ग्रुप फ़ोटो लगा दी या किसी के साथ भी फ़ोटो लगा दी तो वहाँ पर आपके फॉर्म रिजेक्ट होने की संभावना बढ़ जाती है। फ़ोटो उनके हिसाब से लगानी है, जो उन्होंने साइज़ दे रखा है उस हिसाब से लगानी है, जो उन्होंने सिग्नेचर का साइज़ दे रखा है उस हिसाब से लगानी है। तो ये एक, एक बड़ी गलती है जो लाखों लोग करते हैं। तो ऐसी स्थिति में फॉर्म रिजेक्ट होने की संभावना बनती है। दूसरी बड़ी गलती ये होगी, आपने अगर एक से अधिक फॉर्म अप्लाई कर दिया है, समझ रहे हैं ना आप लोग, जैसे होता कभी कभी है कि तुरंत पेमेंट नहीं हो पाता है, फीस या थोड़ी देर बाद भी नहीं हो पाता है, तो लोग परेशान होकर दूसरा फॉर्म अप्लाई कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाने की कोशिश करेंगे, एक से अधिक फॉर्म भरेंगे एक ही नाम से, तो दोनों फॉर्म आपके रिजेक्ट हो जाएंगे और आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो ये दो बातें हैं, अगर आप फ़ोटो गलत लगाते हैं, सिग्नेचर गलत करते हैं, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होने की संभावना सबसे ज़्यादा बनती है। और दूसरी बड़ी गलती यह है, आप एक से अधिक फॉर्म अप्लाई करते हैं तो एक ही नाम से सारा डेटा मैच कर जाएगा और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये जो गलतियां हैं ये बहुत से लोग करते हैं, तो उम्मीद है आपने नहीं करी होंगी। अगर आपने भी ये गलतियां की हैं तो उम्मीद है आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो सकता है। और आप देखिएगा ऐसी गलतियां बहुत से लोग करेंगे और कई लोगों का फॉर्म रिजेक्ट होगा। जब ये लिस्ट आने वाली है, आप लोग को पता है बहुत जल्दी ये लिस्ट आ जाएगी, लगभग 15 जुलाई के आसपास ये लिस्ट आ जाएगी किसका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, किसका एक्सेप्ट हुआ है। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपने ये गलतियाँ नहीं।